हैदराबाद सिटी पुलीस के तरफ से साउथ जोन डी सी पी गजराओ भूपाल साब के लीडर्शिप में एक अटेंशन डाइवर्शन गैंग का डिटेक्शन हुआ और इसमें तीन लोग जो अरेस्ट हुए शिवया, तिरुपतैया और इंदराजु उसके बाद 15 लाख रुपए का रिकवरी हुआ इसमें हमारे डी सी पी के लीडर्शिप में एसी पी फलकनुमा माजिद, रुदर भासकर, एसे चो चंदरायन गुटा, के अन प्रसाद वर्मा, डी आई, गौस खान, एसाई, टी प्रशांत, प्रवीन, वेंकटेश गौड, निखिल साई और पूरे स्टाफ चंदरायन अप्रिल को सुबह 7.20 एम, दादू स्वीट्स बस स्टैंड के बाजू में एक चेन स्नैचिंग हुआ, जूबली हिल पूली स्टेशन के पूरे ओफिसर्स, खास करके उनके एसेचो के लीडर्शिप में हमारे हेड कॉंस्टेबल ओफिसर जनारदन, कॉंस्टेबल ओफिसर नरेश, सुरेश, अनिल, नागिंदर बाबू, रवी चंद्रा और गफूर पाशा, ये लोग मिलकर ये ओफेंडर, सिंगल ओफेंडर है, जिसका नाम शिवा है, उसको गिरफतार किये, ये शिवा इसके पहले लगभग 6 ओफेंसेज में नारसिंगी के पास क्राइम किया, और अब हम लोग इसमें रेकॉर्ड डेवलप करके इसको कोशिश करेंगे पीडी एक्ट में भी डालने का, हमारे टास्क फोर्स और सीसी एस के टीम के तरफ से, एक दो लोग को पकड़ा गया, जिसमें एक बॉय जुवेनाइल भी है, और दूसरा ये भीमन पली शेकर, जो की सोशल मीडिया को मिस्यूज करके पबलिक के माइन में पैनिक स्प्रेड करने का कोशिश किया, जिसके तहट क्राइम नंबर 894 बाई 2021 अंडर सेक्शन 469505 साइबर क्राइम स्टेशन में रेजिस्टर हुआ, इस केस में हमारे OSD राधा किशन राओ के लीडर्शिप में औ और श्री KVM प्रसाद ACP साइबर क्राइम, के नागेश्वर राओ, इंस्पेक्टर आफ पुलीस टास्क फोर्स, राध्शेकर रेड़ी, SI, श्रीकांथ, परमेश्वर, सब लोग मिलकर ये बहुत अच्छा काम किये, उसके लिए हमारे तरफ से हाटी कॉंग्रेशुलेशन क्रिया, क्या है?